नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, एग्जाम में लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर कॉन्स्टिट्यूशन से भी रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपके लिए आर्टिकल से संबंधित प्रश्न लेकर आया हूं। ये सिलेक्टेड प्रश्न है, एग्जाम में पूछे जाने वाले, इनको याद कर लिया तो इस टॉपिक से आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अगर आपको सारे क्वेश्चन याद भी हैं और मैं आपसे पूछ रहा हूँ तो सारे क्वेश्चन बन जाएंगे तो आप खुद ही खुश हो जाएंगे, और नहीं बनेंगे तो आप याद कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम में अब समय नहीं है एक भी नंबर कम होने देने का। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो इंपॉर्टेंट है, अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, और इसी प्रकार के वीडियो पर डे प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे रोज का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो फ्री है, पूरा देखिएगा, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिएगा, आपके दोस्त भी जरूर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, इसका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारियों के द्वारा कर सकेगा। यह जानकारी किस अनुच्छेद में हमें मिलती है? तो राइट आंसर हो जाएगा, यह जानकारी अनुच्छेद तिरपन में मिलती है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न क्या है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है? तो भारत के संविधान के अनुच्छेद इकसठ के तहत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न क्या है, संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान नहीं, उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? तो उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान जो है अनुच्छेद तिरसठ में हमें मिलता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न क्या है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो संविधान का अनुच्छेद 75, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। संविधान का अनुच्छेद 75 हमें यह जानकारी देता है मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्री परिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? तो संविधान का वह अनुच्छेद है 75 जो मंत्री परिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम जो है निर्धारित करता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगले प्रश्न में क्या पूछा गया है। तो प्रश्न है आपके सामने, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत के महान्यायवादी के नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद 76 है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अनुच्छेद 76 इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है कौन सा अनुच्छेद संसद के दो अधिवेशनों के बीच में छह माह के अंतराल की अनिवार्यता का उल्लेख करता है? तो संसद के दो अधिवेशन के बीच में छह माह का अंतराल होगा, इसके बारे में आर्टिकल 85 से जानकारी मिलती है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है अंत राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा भंग कर सकता है? तो संविधान का वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत लोकसभा भंग की जा सकती है वह है अनुच्छेद 85। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? तो संसद की संयुक्त बैठक के प्रावधान के बारे में आर्टिकल 108 में जानकारी मिलती है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान अनुच्छेद 108 में मिलता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? राइट आंसर क्या है? तो धन विधेयक की परिभाषा अनुच्छेद 110 में दी गई है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के संचित कोष से संबंधित है? तो भारत के संचित कोष से संबंध अनुच्छेद 112 29, 146 3, 148 6, ऑल ऑफ एबव इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। Right answer option number D इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 123 ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न क्या है, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग लगाने का प्रावधान है? तो संविधान के अनुच्छेद कौन सा है जिसमें महाभियोग लगाने का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 124 में ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। महाभियोग चलाए जाने का प्रावधान मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न क्या है अगला है, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकता है? तो राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के संविधान के अनुच्छेद 143 के अंतर्गत जो है परामर्श ले सकता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी भी निर्णय या आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है, मतलब दोबारा उस पर सोच विचार कर सकता है। यह व्यवस्था किस अनुच्छेद में वर्णित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सर्वोच्च न्यायालय अपने नाम, अपने जो निर्णय पर दोबारा सोच विचार कर सकता है, ये 137 में कहा गया है। आर्टिकल 137 इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा विनिश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर ही सभी न्यायालयों के पर आबद्ध होगी? मतलब अगर सर्वोच्च न्यायालय ने जो बोल दिया वो सभी राज्य के न्यायालय मानेंगे, ये किस अनुच्छेद में जानकारी मिलती है? तो ये 141 में ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है, इसका आधार किस आर्टिकल में मिलता है? तो इसका आधार आर्टिकल 32 में मिलता है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय के बारे में जानकारी आर्टिकल 233 से ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, इससे मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है आपके सामने, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियम कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 245 ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। संवैधानिक प्रावधान की संघीय संसद राज्य विधानसभा द्वारा बनाए गए नियम कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है, क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है, संविधान द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? तो अंतिम रूप से जो संविधान पारित हुआ था उसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थीं। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए option number C. Next question देखते हैं, प्रश्न है आपके सामने, वर्तमान समय में भारतीय संविधान की गणना में दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो वर्तमान समय की अगर बात करें तो चार सौ अड़तालीस अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में भारतीय संविधान में धाराओं की संख्या कुल कितनी है? तो वर्तमान में भारतीय संविधान में धाराओं की कुल संख्या 395 है। ऑप्शन नंबर राइट आंसर है 395 इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ होगा? तो इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ होगा अनुच्छेद एक में मिलती है जानकारी, option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद पांच से लेकर ग्यारह में नागरिकता संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है? तो भारतीय संविधान मूल नागरिकों को मूल जो है अधिकार निश्चितता प्रदान करता है। अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 में हमारे लिए जानकारी मिलती है। Option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नौकरी शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार देता है? तो केंद्र सरकार को संविधान का अनुच्छेद इसमें 16 अधिकार देता है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन तथा किसी भी रूप से इसके आचरण का निषेध करता है? तो अस्पृश्यता का उन्मूलन और किसी भी आचरण के तहत इसके निषेध के बारे में जानकारी अनुच्छेद 17 में मिलती है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। एंड लास्ट क्वेश्चन यह है आपका, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 57 राइट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं देता है। अगला क्वेश्चन सरप्राइज क्वेश्चन है, आंसर शेयर करना कमेंट बॉक्स में अगर पता हो तो।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार की गारंटी दी गई है? इसका आंसर क्या होगा? अगर आपको पता है कमेंट बॉक्स में इसका आंसर शेयर करिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे रोज इसी प्रकार के अलग अलग टॉपिक के वीडियोस की लिंक आपको मिल सके। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो फ्री है तो आप अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करना और अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।